प्यारे दोस्तों आज की ये मेरी वीडियो इस फैन के बारे में ये सोगो कोल्ट का एक फैन है चैना का जैसे कि आप देख सकते हैं ये 12V के 6V का एकशली 12V की भी फैन होते हैं DC 6V का फैन है और 220V इसकी पावर है पीछे से इसकी पावर 220 वल्ट है पावर सुप्लाई के जरीए थैसे 6V में एडेपट किया जाता है 220 V को को 6V में चैन्वार्ट किया जाता है CDC बात तबदील किया जाता है पर फिर प्रेटरी चार्ज होती है छे वोल्ट की और फिर इन स्विचे के जरीए इस फैन को चलाया जा सकता है अब मैं देखा था हूं किस तरीके से पहरे पार स्विच कौन करते हैं इस तरीके से अच्छा उसके बाद फिर फैन गुम गया लेकिन यह चलता नहीं है अच्छा यह पावर की बेटी और यह देख सकते हैं आप अच्छा यह लेटी चार्जिंग तो फिर बिजली से चार्ज करते हैं तो कहीं ब्योंने नगी हो podr देखते हैं इसके नदर एलेटी लेटी लगे हुए यह यह जए अड़किन यह गेगिर प्र अजिक तर आक जिसके Š सरकेट में है यहां पे तो हम इसको थोड़ा सा responsin screen यह press switch के जरी control किया हुआ है तो जए हम इसका फैन section जो है उसको देखेंगे कि इस तर्की से हम करते हैं और इसके लिए जो है हम इसकी power off कर देते निए उसके बाद इस फैंब को साइट पर रखके न हमाब को दिखाते हैं किसे करते हैं कि ये है इसमें काफी सारे स्क्रीव लगे हुए यह फिर ले हम खोलते हैं फिलिप्स इनको खोलेंगे जैसे कि आपने देखा एक खोला दूसरा खोल लिया इसके बाद यह कवर निकालेंगे इसके नीचे बैटरी है बैटरी को निकालते हैं एक थोड़ा सा इसको फैन को नेचे किया जाए तो हाथ में आ जाती है इस तरीके से करके इसके दो अब यह डेकित्र खुर्णेक है ऐसको निकाल लेते है बैटरी को अलग कर लेते यह बैटरी है 6 वील्टी जैसा कि आप देख रहे है साथ एंपर छे वोड की बैटरी है ठीक है जी रिचार्जबल यह भी 100 को कमनी की है ठीक है जिसको साइड पर रख लेते हैं इसके बाद यह वाला इसमें काफी सारे स्क्रिव हैं सबको खोलेंगे मेरे खिल चे यह चे की तादाद में स्क्रिव होंगे शायद तो सारे के सारे से इनको खोलते हैं यह कवर अलग हो जाएगा स्क्रिव खूलने से कैमरे को मैं थोड़ा साइड एंकल से चला रहा हूँ मुझा इसकी यह है कि काफी बड़ा है यह फैन साइज में तो मजबूरान साइड से चलाना पड़ता है सारे इसके दो यह निकाल लिए अब यह उसके पोस्ट का नट है डंडे का यह ओल एक प्लास्टिक का अब भी कवेर अलग होगा Jorge नई अलग होगा तो यह मैं ने आटा दिया इसके बाद थोड़ा से इसको फ्एंचे जिए तो यह बाहर rocking तो जनाब यह चीज बाहर आगी, अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से यह इसका सरक्ट है, ठीक है यह इसकी पाउर सब्लाई है, यहाँ यह इसकी पाउर सब्लाई है, ठीक है इसके बाद, यहाँ इसका यह सरक्ट है, ठीक है यह फैन का सरक्ट है, स्विच का सरक्ट और यह प luckily दिए तरफ किये महला एको प्लाइ अधकी और भागी का जो शिस्टम है जिसे का प्लाया है जो भी बार स्थिल्सला है यह बागी सिस्टम है यहां से जाती है यह बोल हो के जाख भी के चलती है ठीक है जी यहां पर switching होती है फैन के लिए सब मसला अच्छा प्रावलम में इसमें यह आती है कि इसके अंदर एक IC लगा हुआ है यह यह आईसी लगा हुआ है तो यह एक फिलिप फ्लॉप सिर्किट इनों ने तश्कील दिया है जो कि काफी मुसीबत चीज है तो वो उससे जान पड़ाते हैं यह चीज नहीं होनी चाहिए इसकी जगह हम एक अच्छा सा यह वाला अन अफ स्विच लगा सकते हैं जो कि खुब ह इसा हमें काम देगा यह पराने इसका है मैं इसकी आँलक कर दूँगा यह किसी जूसर अच्छा मार्य किसी जगह करेंगा करके स्विच को लगा देंगे बाहर की तरफ सको को करके हम इसके सरक्र को चला देて हैं तो वो सारी तफ्सिरogy मैं आपको इस वीडियो में बताता अन आफ के लिए यह नीचे आफ अन और उपर आफ तो इस तरीके से हैं अभी में जो चीज आती है वो इसके कोनेक्शन से हैं वो बड़े इंपोर्टेंट हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूँ बड़े हैं मैं किस तरीके से हम करते हैं वो हम बात है यह स्विच यह लगा कोनेक्शन करने वाली वह बहुत एहम बात है किस तरीके से हम इसको क्नेक्ट करते हैं तो यह सब मैं आपको तफसील दिखा रहा हूँ इसके लिए सबसे पहले तो आपको मीटर चाहिए मुल्टिमीटर को हम रेंच पर कीजिए ठीक है जी और फिर जो है ना हम रेंच पर कर चैनल रेड तर के सीरीज में स्विचिया जिस तरीके से भी करके रेक्रोनिक स्विचिंग जो भी है ठेक ही यह जो दो आपको नजर आ रही है यह वरी पोस्ट पर एक यह और एक ही यह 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 दो एक के साथ यह रेट तार लगी लिए खर लिए ठीक जी और यह नीचे यहां पे प्लाइब होते हैं इह पावर यहां पर इंड़ की जाती है और फिर ऐन्या पन्का चलता है यह दो कणेक्षन है यह पंके के उपर गए हुए यह दो कनेक्षन दो आता है ब्लू वाले ये इसके 220 वोल्ट जो यहां पर लगते है ना मैं आपको दिखा देता हूँ चार्जिंग के लिए या चलने के लिए जो भी है ये 220 वोल्ट का कॉनेक्टर है यहां से ये दो तारे ब्लू वाले आई हुए है तो ये आपको अब क्लियर हो चुका होगा ये रेड के वी आखुए है कालि तार इस पत्री पे चुकानी नेगटिव तो ये लिखो भी ये रएक शामने के साथ है किस तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरीक से स्वीकिकी की गई है इसके switch off है तो off हालत में हम चेक करते हैं कि क्या है और क्या नहीं है तो multimeter को मैंने arm range पे किया हुआ है इसको continue range पे कर देता हूँ मैं आपको दिखा देता हूँ meter को मैंने continuity कर दिया है ये continuity connection नज़र आ रहा हूँ out of limit है मैं इनको मिलाँगा तो zero हो जाएगा जिरो ये बीप है ठीक है जिए बीप सुनाई दे रही है और zero हो गया तो ये इस वक्त मिले हुए थे अच्छा इस पर हम continuity चेक करते हैं तो पहले हम इसकी red तार की चेक करते हैं कि red तार की क्या continuity है बैटरी की यहां तक बैटरी की continuity बैटरी की continuity यहां से यहां तक हम चेक करेंगे कि इसको IOS switch से off किया गया है अंदर से के नहीं ठेक है और इसको one off किया हो गया तो हम अपने switch को इसके साथ मिलाएंगे और अगर इसको नहीं起 क्या होगा तो दूसरी तार negative को चेक करेंगे अगर उसको आफ किया है तो हम इसकी उपर स्विच को मिलाएंगे, मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से करते हैं, तो ये मैंने एक मेटर का प्रॉब इसकी उपर रखा और एक इसकी जो पाजिटिव है इस पर लगाता हूँ, देखते हैं मैं कंटिन्यूटी मिल रही है, इ इसकी उपर एक मीटर की प्रॉब लगाएं, काली लगे रेड लगे कोई मसला नहीं है, अच्छा, यहां पर नेगिटिव की पर लगाएं बीप आती है या नहीं आती है, बीप आके खतम हो जाती है, मीटर पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है जी, ये जनाब बीप आई गई खतम हो भी, 586 की कोई रीडिंग आ रही है, ये टायोड है, इसके रस्ते में, इस पर जैसी ये बीप दे रही है, लेकिन मिला वह नहीं है, तो हमारा जो काम है इस नेगटिव तार के साथ है, इस वाली तार के साथ, रेड मिली वी है, बलेक को हम मिलाएंगे, मिल इसको मिलाएंगे, कोनेक्शन का तरीक ये है, कि ये नेगटिव यहाँ से एक नेगटिव लेके, यह यह वाली नेगटिव यहाँ पर आई हुई है, इस से लेके, यहाँ से इसको मिला देंगे, और इसकी दूसरी जूला के है ये वाली, ये लेके ना, तो हम ये बैठरी की तरहीं यह तार है ठीक है एक नोकर लेके है कोई आवी ले सकते हैं कोई भी तार काम करेंगी लेकिए लेकर यह कि फट्वलेंगी तरशी कोई ये भी कृटिडर लेको तो इसको यह तरुटर क्रैंगी है vendor kав savior की मदद से हम इसको जो नहीं नेगटिव लगा रहे हैं जो स्विच के साथ है इसको सुल्टर कर रहे हैं जनाब यह मैंने सुल्टर कर दिया सुल्टिंग अच्छी होनी चाहिए परफेक्ट ताके बाद में निकले नहीं और एक स्विच की उपर हम इसको सुल्टर कर देदें मैं आपको दिखा पार यहां, इस पोस्ट से स्विच के सकाए स्विच की दूसरे रञड से दूसरे टर्मिनल से बेटरी तक यहां तक हम इसको सुल्टर पर गंगे उपाति यहां तक आयो है वाइन जिए बैटरी का नेमें लग ओफ टक 機 hatten यहां इसको को सोल्डर कर देता हूं इसके साथ तो जिन अब ये एक पर मैं लेके ना कि इसको मैं इसको पर सोल्डर कर दूँगा यहां से स्विच के प्रांग की उपर मैं इसको सोल्डर कर रहा हूं असराख भी होता है स्टराख मैं से गजार के तो हैं सॉल्डर करतेया ताके मस्बउति से सॉ फज़र होगया, अब यहां पर यह पे है इस वड़र के नेगटे हो लिए यहां पर टार के इसे तरह सकते हैं हम तो हम उपयोर कूश tasked है, थोड़े से तार को धीला चुटिए विशाए करने में असानी रहे बहुत ज़्यादा इसको टाइट नहीं करेंगे इस तरीके से करके तारे अच्छी मजबूत लगाएं अच्छी कोपर की तार होनी चाहिए ताके बाद में फिर करण डरंट की डेंसिटी और यह वह मसले मसाले ना बने अच्छा यह हो गया अब इसको यह है तmpfen सूल्डर कर देया है है तरमिनल्स पे सारा एक ही है यह मैहां सूल्डर कर दिया भ्रहखने अब भूठों हम इसको टेस्ट करते हैं चेक करेंगे नहीव कि आ 스क्षास करने का तरीका यह दो है कि इसको सीदा कर देते क्रने पहुत पास्ट में कि खड़ा करतें बेटरी लगाएंगे ठीक है जी बैटरी का जो नेगटिव पर जोड़ेंगे और जो पाजिटिव तार है उसको पाजिटिव पर मिलाएंगे यह लग गई जना बैटरी की तार है अब मैं इसको टेस्ट करने लगाऊँ स्विच पर अन करते हैं देखिए फैन चलने लगा स्विच आन करने पर और फिर आफ करता हूँ तो देखिए फैन आफ हो गया ठीक है यह ता एक दोबारा मैं आन करता हूँ यह आन हो गया फैन चलने लगा ठीक है यह बैटरी चार्ट करना मांगती है छार्च करेंगी तो ये मसला ठीक हो जाएगा लेकिन अब इसका तालोग इस में वीडियो के साथ नहीं रहा दिए सर अरफ LED का जो तालग है वह है यह LED जा है यह चल अभी तक इसकेसाथ है लेकिन जो फैन है उसका स्विच ही हुगा हमारा ठीक है यह मारा स्वेड हो गया और यह आफ हो गया, तो इस तरीके से यह हमारा है, तो उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो बसंद आई होगी, तो मैंने सब कुछ आपके सामने कर दिया है, और उमीद है कि आपको इसकी बहुत अच्छी समझ आ गई होगी इस फैन की, और जो हमने इसको सर्कुट मोडि ये सावे तोंगी.